rs Agarwal की बुक का चैप्टर एट हमारा है आयु संबंधी प्रश्न, प्रॉब्लम्स ऑन एजेज। तो इसका question question number one to five हम लोग करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका लिखा है, ए तथा बी की वर्तमान आयु का अनुपात क्रमशः चार अनुपात पाँच है, पाँच वर्ष बाद यह अनुपात पाँच अनुपात छः हो जाएगा। ए की वर्तमान आयु कितनी है? तो ए तथा बी की वर्तमान आयु चार अनुपात पाँच है, तो ए की वर्तमान आयु हो जाएगी चार एक्स और बी की वर्तमान आयु हो जाएगी पाँच एक्स। जो अनुपात रहता है उसमें कोई संख्या एक्स से हम लोग मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ए की वर्तमान आयु बराबर हो गया चार एक्स और बी की वर्तमान आयु हो गई पाँच एक्स। बी की वर्तमान आयु पाँच एक्स, जो अनुपात है उसमें किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर दिए, तो चार अनुपात पाँच था ए और बी की, तो ए की वर्तमान आयु चार एक्स हो गया, बी की वर्तमान आयु पाँच एक्स हो गया। कह रहे पाँच वर्ष बाद यह अनुपात पाँच अनुपात छः हो जाएगा, यानी पाँच वर्ष बाद जो उनकी आयु है उनका अनुपात पाँच अनुपात छः हो जाएगा। तो पाँच वर्ष बाद ए की आयु कितनी होगी? पाँच वर्ष बाद ए की आयु, वर्तमान आयु चार एक्स है तो पाँच साल बाद उसमें पाँच जुड़ जाएगा, तो ये हो जाएगा चार एक्स प्लस पाँच। पाँच वर्ष बाद वी की आयु कितनी हो जाएगी? वर्तमान आयु पाँच एक्स है तो उसमें पाँच जुड़ जाएगा, बी की आयु पाँच एक्स प्लस पाँच। अब कह रहे हैं पाँच वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात पाँच अनुपात छः हो जाएगा, यानी ये हमारा जो चार एक्स प्लस पाँच बटा पाँच एक्स प्लस पाँच है, ये अनुपात क्या हो जाएगा? पाँच अनुपात छः, यानी पाँच बटा छः हो जाएगा। अब यहीं से हम लोग एक्स की वैल्यू सॉल्व कर लेंगे। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो ये हमारा हो जाएगा छः गुणे चार एक्स प्लस पाँच बराबर पाँच गुणे पाँच एक्स प्लस पाँच। तो ये हो गया छः चौके चौबीस एक्स प्लस छः पंचे तीस बराबर पच्चीस एक्स प्लस पच्चीस। अब ये चौबीस एक्स इधर हम लोग लाते हैं तो चौबीस एक्स इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा पच्चीस एक्स माइनस चौबीस एक्स बराबर, ये पच्चीस को उधर लाते हैं तो ये हो जाएगा तीस माइनस पच्चीस। पच्चीस एक्स से चौबीस एक्स घटेगा एक्स हो गया और तीस से पच्चीस घटा पाँच, एक्स की वैल्यू आ गई पाँच। अब एक्स की वैल्यू निकालने के बाद अब हमको देखा है, पूछा क्या है, ए की वर्तमान आयु पूछा है। तो ए की वर्तमान आयु पूछा है तो कितनी है ए की वर्तमान आयु? चार एक्स है, इसमें एक्स की वैल्यू हम लोग रख देंगे पाँच, तो ए की वर्तमान आयु आपकी हो जाएगी, ए की वर्तमान आयु आपकी चार एक्स है और इसमें एक्स की वैल्यू पाँच रख देंगे तो ये आ जाएगा चार पंचे बीस, बीस वर्ष हो जाएगा। ए की वर्तमान आयु बीस वर्ष है, ऑप्शन हमारा बी करेक्ट हो गया।
क्वेश्चन नंबर दो हम लोग करते हैं। देखिए क्या कह रहा है, विशाल तथा शेखर की वर्तमान आयु का अनुपात क्रमशः चौदह अनुपात सत्रह है। छः वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात सत्रह अनुपात बीस हो जाएगा। शेखर की वर्तमान आयु कितनी है? तो विशाल और शेखर की वर्तमान आयु का अनुपात चौदह अनुपात सत्रह है, तो विशाल की वर्तमान आयु आपकी हो जाएगी, विशाल की वर्तमान आयु आपका हो जाएगा चौदह एक्स और शेखर की वर्तमान आयु, शेखर की वर्तमान आयु आपका हो गया सत्रह एक्स। जो अनुपात रहता है उसमें किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, वही हमारी आयु हो गई। कहने छः वर्ष बाद, तो छः वर्ष बाद हम लोग देखते हैं विशाल की आयु कितनी होगी। छः वर्ष बाद विशाल की आयु, वर्तमान आयु चौदह एक्स है विशाल का, तो छः साल बाद छः साल इसमें बढ़ जाएगा, तो ये हो जाएगा चौदह एक्स प्लस छः। छः वर्ष बाद शेखर की आयु, शेखर की वर्तमान आयु सत्रह एक्स है, तो छः साल बाद इसमें छः जुड़ जाएगा, ये हो जाएगा सत्रह एक्स प्लस छः। आप कहने छः वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात सत्रह अनुपात बीस है, यानी चौदह एक्स प्लस छः बटा सत्रह एक्स प्लस छः बराबर ये हो जाएगा सत्रह बटा बीस। यहाँ से हम लोग एक्स की वैल्यू सॉल्व कर लेंगे, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो ये बीस गुणे चौदह एक्स प्लस छः बराबर सत्रह गुणे सत्रह एक्स प्लस छः, ये हो गया चौदह दूना अट्ठाईस, ये दो सौ अस्सी एक्स प्लस बीस छक्का एक सौ बीस बराबर सत्रह सत्रह दो सौ नवासी हो जाएगा, दो सौ नवासी एक्स प्लस सत्रह गुणे छः एक सौ दो। अब दो सौ अस्सी एक्स हमारा इधर आएगा और एक सौ दो इधर लाएंगे, तो एक सौ दो इधर लाएंगे तो एक सौ बीस माइनस एक सौ दो बराबर दो सौ नवासी एक्स माइनस दो सौ अस्सी एक्स। तो दो सौ नवासी एक्स से दो सौ अस्सी एक्स घटेगा तो कितना हो जाएगा ये आपका नौ एक्स हो जाएगा। दो सौ नवासी से दो सौ अस्सी जाएगा तो नौ एक्स, और एक सौ बीस से एक सौ दो घटेगा तो अट्ठारह, तो नौ एक्स बराबर अट्ठारह, तो एक्स बराबर आ गया आपका अट्ठारह बटा नौ, यानी एक्स की वैल्यू आ गई दो, एक्स की वैल्यू हमारी हो गई दो। अब पूछा क्या है हमारा, शेखर की वर्तमान आयु पूछा है। शेखर की वर्तमान आयु क्या है, सत्रह एक्स, तो शेखर की वर्तमान आयु आपकी हो जाएगी, शेखर की वर्तमान आयु सत्रह एक्स है, इसमें एक्स की वैल्यू दो रख देंगे तो सत्रह गुणे दो बराबर सत्रह दूना चौंतीस वर्ष आ जाएगा हमारा, और ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। मीरा तथा प्रिया की वर्तमान आयु का अनुपात क्रमशः तीन अनुपात चार है, तो दस वर्ष पूर्व इनकी आयु का अनुपात क्रमशः चार अनुपात सात था, पाँच वर्ष बाद मीरा की आयु कितनी होगी? यानी मीरा और प्रिया की वर्तमान आयु का अनुपात तीन अनुपात चार है, तो मीरा की आयु हो जाएगी थ्री एक्स और प्रिया का हो जाएगा फोर एक्स, यानी मीरा की वर्तमान आयु, मीरा की वर्तमान आयु आपका हो गया थ्री एक्स और प्रिया की वर्तमान आयु, प्रिया की वर्तमान आयु आपका हो जाएगा फोर एक्स। अब आगे क्या कह रहे हैं, दस वर्ष पूर्व यानी दस साल पहले इनकी आयु का अनुपात चार अनुपात सात था, तो दस वर्ष पूर्व मीरा की आयु, दस वर्ष पूर्व मीरा की आयु क्या रही होगी, वर्तमान आयु थ्री एक्स है तो दस साल पहले उससे दस कम हो जाएगा तो थ्री एक्स माइनस टेन हो जाएगा। दस वर्ष पूर्व प्रिया की आयु, वर्तमान आयु प्रिया की चार एक्स है तो दस साल पहले चार एक्स माइनस दस रहा होगा। अब कह रहे हैं दस वर्ष पूर्व आयु का अनुपात चार अनुपात सात है यानी तीन एक्स माइनस दस बटा चार एक्स माइनस दस बराबर ये है चार अनुपात सात, चार बटा सात। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो सात गुणे तीन एक्स माइनस दस बराबर चार गुणे चार एक्स माइनस दस, तो ये हो गया इक्कीस एक्स माइनस सत्तर बराबर सोलह एक्स माइनस चालीस। सोलह एक्स इधर आएगा तो इक्कीस एक्स माइनस सोलह एक्स और सत्तर उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा सत्तर माइनस चालीस। सोलह इक्कीस से सोलह घटाएंगे तो ये पाँच एक्स बराबर हो गया तीस, तो एक्स बराबर तीस बटा पाँच यानी एक्स की वैल्यू आ गई छः, एक्स हमारा हो गया छः। अब पूछा क्या है, पाँच वर्ष बाद मीरा की आयु, एक्स की वैल्यू निकालने के बाद हमेशा हम लोग ये देखेंगे कि हमारा पूछा क्या है, पाँच वर्ष बाद मीरा की आयु, मीरा की वर्तमान आयु कितना है आपका थ्री एक्स, तो पाँच वर्ष बाद मीरा की आयु क्या होगी, पाँच वर्ष बाद, पाँच वर्ष बाद मीरा की आयु, वर्तमान आयु थ्री एक्स है तो पाँच साल बाद इसमें पाँच और जुड़ जाएगा थ्री एक्स प्लस फाइव, इसमें एक्स की वैल्यू जो हमारा छः आया है ये रख देते हैं, तीन गुणे छः प्लस पाँच तो अट्ठारह और पाँच तेईस, तो तेईस वर्ष हो जाएगा पाँच वर्ष बाद मीरा की आयु, और ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं हम लोग, कह रहा है कि सात वर्ष पूर्व ए तथा वी की आयु का अनुपात क्रमशः चार अनुपात पाँच था तथा सात वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात पाँच अनुपात छः होगा, बी की वर्तमान आयु कितनी है। तो सात वर्ष पूर्व ए तथा बी की आयु का अनुपात था चार अनुपात पाँच, तो सात वर्ष पूर्व ए की आयु हो जाएगी आपका चार एक्स और सात वर्ष पूर्व बी की आयु हो जाएगी आपका पाँच एक्स। तो हम लोग लिखेंगे सात वर्ष पूर्व, सात वर्ष पूर्व ए की आयु आपका हो गया चार एक्स और सात वर्ष पूर्व बी की आयु सात वर्ष पूर्व बी की आयु आपका हो गया पाँच एक्स। ये सात वर्ष पूर्व ए की आयु है चार एक्स और सात वर्ष पूर्व बी की आयु है पाँच एक्स। अब कह रहे हैं सात वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात पाँच अनुपात छः हो जाएगा। तो सात वर्ष पहले ए की आयु चार एक्स थी, तो सात वर्ष बाद ए की आयु हमको देखना है। सात वर्ष बाद ए की आयु, अब देखिए वर्तमान से सात साल पहले उसकी आयु थी चार एक्स, यानी चार एक्स में अगर सात जोड़ेंगे तो ये हमारा वर्तमान आयु पता चलेगा ए का, और सात वर्ष बाद हमको चाहिए तो एक सात और जोड़ना पड़ेगा, क्योंकि ये वर्तमान आयु चार एक्स नहीं है, सात साल पहले है, तो सात एक जोड़ेंगे तो वर्तमान आयु मिलेगा, और सात और जोड़ेंगे तो सात वर्ष बाद ए की आयु आपका हो जाएगा चार एक्स प्लस चौदह। सात वर्ष बाद बी की आयु, सात वर्ष बाद वी की आयु आपका हो जाएगा पाँच एक्स, तो सात साल पहले है, इसमें सात जोड़ेंगे तो वर्तमान आएगा, और फिर और सात जोड़ेंगे तो सात साल बाद आएगा। ये हो गया आपका पाँच एक्स प्लस चौदह। अब कहने सात वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात पाँच अनुपात छः होगा, यानी जो ये हमारा आया है चार एक्स प्लस चौदह और इसको पाँच एक्स प्लस चौदह से जब डिवाइड करेंगे तो ये अनुपात कितना कह रहे हैं पाँच अनुपात छः होगा। अब इसी को हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो छः गुणे चार एक्स प्लस चौदह बराबर पाँच गुणे पाँच एक्स प्लस चौदह, तो ये हो जाएगा चौबीस एक्स प्लस चौदह छक्के चौरासी बराबर पच्चीस एक्स प्लस चौदह पंचे सत्तर। अब ये चौबीस एक्स इधर आएगा और सत्तर इधर आएगा, तो इधर हो गया चौरासी माइनस सत्तर बराबर पच्चीस एक्स माइनस चौबीस एक्स। अब इधर तो बचा एक्स और आपका चौरासी से सत्तर गया, क्या बचा चौदह, तो एक्स की वैल्यू आपकी क्या आ गई चौदह। अब पूछा क्या है बी की वर्तमान आयु, पूछा हमारा है वी की वर्तमान आयु, वी की वर्तमान आयु क्या होगा, सात वर्ष पूर्व बी की आयु है पाँच एक्स, तो वर्तमान आयु क्या होगा सात इसमें और जोड़ देंगे, क्योंकि सात साल पहले पाँच एक्स था तो वर्तमान में यानी पाँच एक्स प्लस सात हो गया, इसमें एक्स की वैल्यू चौदह रख लेंगे, तो चौदह गुणे पाँच प्लस सात, तो चौदह पंचे सत्तर और सात सतहत्तर, यानी कितना रहा होगा सतहत्तर, और ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं हम लोग। अंजू तथा संध्या की वर्तमान आयु का अनुपात तेरह अनुपात सत्रह है। चार वर्ष पूर्व इनकी आयु का अनुपात ग्यारह अनुपात पंद्रह था, तो छः वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात क्या होगा। तो अंजू और संध्या की वर्तमान आयु तेरह अनुपात सत्रह है, तो अंजू की वर्तमान आयु हो जाएगी तेरह एक्स और संध्या की हो जाएगी सत्रह एक्स। तो सबसे पहला काम हमारा यही हो गया। तो अंजू की वर्तमान आयु आपका हो गया तेरह एक्स और संध्या की वर्तमान आयु सत्रह एक्स।
सत्रह एक्स हो गया। अब कह रहे हैं चार वर्ष पूर्व इनकी आयु का अनुपात, तो अब जो है चार वर्ष पूर्व, चार वर्ष पूर्व अंजू की आयु, तो वर्तमान में तेरह एक्स है तो चार साल पहले क्या रहा होगा, तेरह एक्स माइनस चार। चार वर्ष पूर्व संध्या की आयु, चार वर्ष पूर्व संध्या की आयु सत्रह एक्स है वर्तमान में, चार घटा देंगे सत्रह एक्स माइनस चार। अब कह रहे हैं चार वर्ष पूर्व आयु का अनुपात ग्यारह अनुपात पंद्रह है, यानी तेरह एक्स माइनस चार बटा सत्रह एक्स माइनस चार, ये आपका हो जाएगा ग्यारह बटा पंद्रह। यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करके एक्स की वैल्यू हम लोग निकालेंगे, ये पंद्रह गुणे तेरह एक्स माइनस चार बराबर आपका हो जाएगा ग्यारह गुणे सत्रह एक्स माइनस चार। तो अब पंद्रह से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे, पंद्रह गुणे तेरह एक्स यानी पंद्रह तिया पैंतालीस के पाँच हासिल चार, पंद्रह इक्कीस पंद्रह चार उन्नीस, एक सौ पंचानवे एक्स माइनस पंद्रह चौके साठ बराबर सत्रह इक्कीस सत्रह, सत्रह को ग्यारह से गुणा कर रहे हैं, हासिल एक, सत्रह इक्कीस सत्रह और एक अट्ठारह, एक सौ सत्तासी एक्स माइनस चौवालीस। अब एक सौ सत्तासी एक्स इधर आएगा तो घट जाएगा एक सौ पंचानवे, एक सौ पंचानवे एक्स माइनस एक सौ सत्तासी एक्स बराबर ही हो जाएगा साठ, इधर जाएगा प्लस में हो जाएगा माइनस चौवालीस। अब एक सौ सत्तासी तीन नब्बे पाँच पंचानवे यानी आठ एक्स बराबर आपका आ गया चौवालीस और सोलह साठ, तो एक्स बराबर आपका आ गया सोलह बटा आठ यानी दो, एक्स की वैल्यू आ गई हमारी दो। अब पूछा क्या है, छः वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात, तो वर्तमान आयु क्या है तेरह एक्स और सत्रह एक्स, तो छः वर्ष बाद जो आयु का अनुपात होगा, छः वर्ष बाद आयु का अनुपात, छः वर्ष बाद आयु का अनुपात, वर्तमान आयु कितना है तेरह एक्स और सत्रह एक्स, तो छः वर्ष बाद हो जाएगा तेरह एक्स प्लस छः बटा सत्रह एक्स प्लस छः, और इसमें एक्स की वैल्यू हम लोग जो दो निकला है रख देंगे, तो तेरह गुणे दो प्लस छः बटा सत्रह गुणे दो प्लस छः, तो ये हो गया आपका तेरह दूना छब्बीस और चार तीस और दो बत्तीस, बत्तीस बटा सत्रह दूने चौंतीस और छः चालीस। अब इसको हम लोग कट कर लेते हैं, चार अट्ठे बत्तीस, चार धामा चालीस, ये हो गया आठ बटा दस, और दो से कट कर लें, दो चौके आठ, दो पंचे दस, ये आ गया आपका चार बटा पाँच, यानी इनकी आयु का अनुपात होगा चार अनुपात पाँच। तो इनकी आयु का अनुपात हमारा आ गया चार अनुपात पाँच, लेकिन कोई भी ऑप्शन चार अनुपात पाँच नहीं दिया है, इसीलिए हमारा ऑप्शन ई करेक्ट हो गया, नन ऑफ द एबव।